ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। जय गुरु पदयम बुजय अनुरागी, ते लोकहूँ बेदहूँ बड़ भागी। पापी हूँ जाकर नाम सुमिरी हैं, सुमिरी सुमिरी भव सागर तरी हैं। जा पर कृपा राम कर होई, ता पर कृपा करही सब कोई। जेहि पर कृपा न करही त्रिपुरारी, सो नर पावन भगति हमारी। प्रभु श्री रामचंद्र जी का कौन सा ऐसा गुण था जो भगवान को महान आज तक उनकी संस्कृति, उनकी जीवन गाथा, उनका विचार समाज में है। एक बहुत ही सुंदर भजन है, इसमें दर्शाया गया है। इस भजन के माध्यम से आप लोग समझ जाएंगे कि प्रभु का जो सबसे बड़ा परमात्मा का गुण है वो है भक्तों पर दया करना, कृपा करना, जीवों पर कृपा करना। जीव लाख गलती करता है लेकिन ईश्वर उन गलती को नहीं देखता, उनके गुणों को देखता है। न जाने कौन से गुण पर दया निधि रीझ जाते हैं। किस गुण पर भगवान वह दया निधि परमात्मा राम रीझ जाते हैं भक्त के, ये उस भक्त को भी नहीं पता है। इसलिए भगवान का ये बड़ा सुंदर भजन है, आप सब लोगों ने सुना होगा। पहले भजन सुना करके फिर इसका बहुत ही सुंदर अर्थ भी है, तो अर्थ भी बताएंगे। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी। प्रभु श्री राम के जीवन में अगर आप देखें तो यह सबसे बड़ा गुण था कि कृपा उनके अंदर थी, करुणा था, दया था, प्रेम था। और वह कृपा, वह करुणा, वह दया, वह प्रेम भगवान को भगवान बनाया, मर्यादा पुरुषोत्तम बनाया, सबके राम बनाया। तो <clears throat> बहुत ही सुंदर भजन है, पूरा इसे सुनेंगे तो आध्यात्मिक आनंद ऊर्जा दोनों मिलेगा। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। जो दीनों के दिल में जगह तुम न पाते, जो दीनों के दिल में जगह तुम न पाते, तो किस दिल में होती हिफाजत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों से है बाद साहत तुम्हारी। गरीबों से है बाद साहत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। न मुलजिम ही होते ना तुम होते हाकिम, न मुलजिम ही होते ना तुम होते हाकिम, न घर घर में होती इबादत तुम्हारी, न घर घर में होती पूजा तुम्हारी, न घर घर में होती भक्ति तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु हैं यह। बिंदु जी का यह भजन बहुत सुंदर है। बहुत ही अच्छे कवि हुए थे अपने समय में और बहुत शीर्षक पूर्ण भजन बिंदु जी लिखते थे जिसमें रहस्य छिपा रहता था। पूरी भजन में गीता, रामायण, वेद सब कुछ वो लिख देते थे, पूरा भाव दर्शा देते थे छोटे से छोटे भजनों में। तो तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु हैं यह, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी, तो सूनी ही रहती अदालत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी। परमात्मा के यह भक्त कह रहे हैं, भगवान हे नाथ, हे मेरे राम, भगवान का एक गुण ही उन्हें महान बनाता है। वो कृपालु होते हैं, दयालु होते हैं। तो ये भक्त कहते हैं कि कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी। भगवान, ये कृपा की जो है आपको आदत लग गई है। जैसे किसी को किसी चीज की आदत लग जाती है तो मेरे राम भगवान को, परमात्मा को ये कृपा करने की आदत लग गई है। कबहु करी करुणा नर देही, देत ईस बिनु हेतु सनेही। जब जीव पर भगवान बड़ी कृपा करते हैं, अनुकंपा करते हैं, तो उसे नर शरीर प्रदान करते हैं। ये भगवान की कृपा की आदत है, क्योंकि ये जीव को मनुष्य शरीर मिलता है तो कोई कोई तो भजन करके चौरासी से मुक्त हो जाता है। अब कोई कोई व्यक्ति ऐसा नहीं करता है तो फिर चौरासी में चल जाता है, तो फिर भगवान उसको कर्म के अनुसार भोगाते हुए फिर उसको चौरासी लाख योनियों में पूरी यात्रा करवाते हुए फिर कृपा करते हैं। ये बार बार जीवों पर कृपा करते करते प्रभु की कृपा की आदत हो गई। और इसीलिए भगवान का अदालत जो है ना, एक अदालत तो यहाँ पर प्रत्येक देश राष्ट्र में होता है, जहाँ पर कोई अगर गलती करता है तो उस देश के हिसाब से, संविधान के हिसाब से जो भी दंड कार्रवाई बनती है धारा के हिसाब से, तो लोग जज साहब लोग देते हैं, न्यायाधीश लोग देते हैं। हर देश में न्यायाधीश होते हैं, भारत में भी हैं। तो ये तो अदालत एक संसार की है, लेकिन एक अदालत भगवान के दरबार की भी है। उस अदालत में अगर भीड़ है, उस अदालत में अगर शरणार्थी गए हुए हैं, उस अदालत में अगर दुखी गए हुए हैं, तो मात्र इसी आदत के चलते, भगवान के कृपा के आदत के चलते। और नहीं, अगर भगवान की कृपा की आदत नहीं होती, वो कठोर होते, तो जीव में तो इतना अवगुण है कि जीव का कभी उद्धार हो ही नहीं सकता। हर संकल्प, हर विकल्प, हर पग पग पर ये मन बहकाते रहता है, कौआ है, हमेशा गलत तरफ ही जाते रहता है। भगवान कृपा करके इसको धीरे धीरे हंस बना देते हैं। तो इसलिए बिंदु जी कह रहे हैं कि प्रभु अगर कृपा की आपकी आदत न होती तो आपके अदालत में एक भी आदमी नहीं होता, अदालत सुनी ही रहती। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। देखिए, केवट जानता था कि भगवान कृपालु हैं, कृपा करते हैं। वो जानता था कि कृपा करके ही अहिल्या माता को जाकर के उद्धार किए थे। गौतम नारी श्राप बस उपल देह धरि धीर, चरण कमल चाहत, चरण का रज कमल का रज चाहत। विश्वामित्र जी कहते हैं कृपा करहु रघुवीर। तो इतना केवट अज्ञानी नहीं था कि भगवान के चरण को छूने से पत्थर नारी बन गई। नारी का जो आकृति था पत्थर का, वो नारी में परिवर्तित हो गई। केवट जानता था कि भगवान कृपालु हैं, कृपा करके गए थे। वास्तव में हम सब जितने भी जीव हैं न इस संसार में, ये चेतन तो दिख रहे हैं, हाथ पैर हिल रहा है, लेकिन सब हैं पत्थर, जड़वत हैं अपने कर्मों की वजह से जड़ हैं। गौतम, अभी इंद्रियों में अंधकार है, ये जड़ है, ईश्वर की तरफ नहीं जा रही है, इसलिए जड़ है। और जिस दिन उस चेतन परमात्मा की तरफ ये भक्ति भावना उन्मुख होने लगती है, उस दिन से चेतन हो जाती है। फिर पत्थर से वो नारी का स्वरूप ले लेती है। चित्त वृत्ति में जो जड़ता थी वो खत्म हो गई। कब? जब भगवान का हृदय में स्वरूप आने लगा, वो चरण रज आने लगा। तो भगवान ने पूछ करके, कृपा करके, वो तो जा रहे थे, चले जाते, लेकिन बोले अरे ये क्या है, आश्रम बड़ा उझंक है, क्या है गुरुदेव? गुरु महाराज ने कहा प्रभु आप तो अंतर्यामी हो, सब जानते हो। विश्वामित्र जी ने कहा आप सब जानते हो, फिर भी पूछ रहे हो तो बता रहा हूं, ऐसे ऐसे घटना घटित हुई थी, आप ही की आसाम बेचारी पत्थर बन के पड़ी हुई है, कृपा करें रघुवीर। तो रघुवीर ने कृपा किया, तो केवट कहा भगवान लड़ गया भगवान से। वो जानता था कि भगवान कृपालु हैं, ये लड़ाई भी मैं उनसे लड़ रहा हूं तो उनको गुस्सा नहीं आ रहा है। लक्ष्मण जी को गुस्सा आ रहा था, निषाद राज को गुस्सा आ रहा था, लेकिन भगवान तो अंदर का भाव जान रहे थे ना। भगवान तो अंतर्यामी है, भगत का क्या भाव है, किस भाव से वो भक्त पुकार रहा है, कौन सा उसका संकल्प है, ये प्रभु जान रहे हैं। और हम लोग बुद्धि से सोचते हैं तो लगता है कौन सी वाणी अटपटी है, कौन सी वाणी अच्छी है, लेकिन भगवान महापुरुष ईश्वर जो होते हैं आपके हृदय के भाव रूपी वाणी को पकड़ते हैं। बाहर जो चाटुकारिता की वाणी होती है, प्रसन्न करने की, खुश करने की, उससे उनको मतलब नहीं होता। तो <clears throat> भगवान कह रहे हैं, अरे भैया उस पार जाना है, हमें पार कर दो, कृपा कर दो। केवट करा प्रभु दुनिया को तो कृपा करके आप मन ही मने, दुनिया को तो कृपा करके आप उस पार करते हो, मैं आपको उस पार क्या करूंगा। मैं तो बस चाह रहा हूं कैसो चरनिया धो लूं, इतने कृपा करो और कुछ नहीं। वो कहता है कि प्रभु आप चाहे जो करो, लक्ष्मण जी हमको हजारों बाण मार दें, बरु तीर मारहूं लखन पै, बहुत तीर लखन मार दें, फिर भी हे कृपा निधान, हे सीतापति, जब तक आपके चरण को नहीं धो लूंगा, उस चरण का पान नहीं कर लूंगा, घर में छीट के देख नहीं लूंगा, थोड़ा नैया पर भी छीट के नहीं देख लूंगा, तब तक मैं पार नहीं उतार सकता। भगवान ने कहा अच्छा भैया, सोई करु जेहि तव नाव न जाई, वही करो जिससे तुम्हारी नाव बच जाए। कृपा सिंधु बोले मुस्काई, सोई करु जेहि तव नाव न जाई। कृपा, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। यहां भी भगवान कृपा कर रहे हैं केवट पर, कह रहे हैं कि हे केवट, वही कर लो जिससे तुम्हारी नाव बच जाए। कृपा सिंधु बोले मुस्काई, कृपा के सिंधु हैं भगवान, कृपा नहीं, कृपा के सिंधु हैं, सागर हैं। इसलिए हमारे पूज्य गुरुदेव भगवान कहते हैं, आप पूर्व में क्या पाप किए हैं, क्या पुण्य किए हैं, उससे मतलब नहीं।
गीता और रामचरितमानस की साधना के हिसाब से आप आज से लग जाओ। जो पाप पुण्य किए हो वो धीरे धीरे कट जाएगा संस्कार। दवाई खाने लगोगे रोग भागने लगेगा। राम नाम के दवाई पील, राम नाम के दवाई, और तोरा सारा रोग भागी जाई। एक तो रोग है जो संसार में ठेंगुना में दर्द, माथा में दर्द, पेट में दर्द, ये तो शरीर जब तक रहेगा वो चिता तक साथे रहेगा। आज दर्द है कल सही, फिर परसों हो जाएगा। ये जब तक शरीर है ये दर्द रहेगा। ये कौन रोग भाग जाएगा भगवान के नाम की दवाई पीने से? भव रोग जो बार बार जन्म मृत्यु के चक्कर में यह आत्मा अनंत योनियों की गर्भवातना को झेलती है, वो भाग जाएगा। तो इसलिए भगवान ने यहाँ कृपा किया। केवट ने तुरंत पानी कठौता भरी ले आवा, ला के भगवान का चरण धोआ, थोड़ा सा मुंह में डाला, थोड़ा नाव पर छीटा, उसके बाद भगवान को बैठा लिया। फिर भगवान उधर गए उस पार, तो सोचे इसको भाड़ा दे दें। केवट कहता है प्रभु आपकी कृपा से तो मैं सब पा गया, आपने इतनी कृपा कर दी, इस केवट को अपना चरण छुआ दिया, चरण रज धोआ दिया, अब क्या चाहिए? आपकी कृपा से तो सब पा गया। आजु नाथ मैं काहन पावा, मिटही दोष दुख दारिद दावा। हे भगवान आज मैं क्या नहीं पा गया, मेरे सारे दोष दुख सब नष्ट हो गए ऐ आपकी कृपा से। हाँ, अगर इतने ही आप कृपालु हैं, इतने ही देने वाले हैं, तो हे प्रभु कृपा करके फिरती बार मोहि जो देबा, सो प्रसाद मैं सिर धरि लेबा। लौटते समय नारायण आप जो दे दोगे, देखा कि जाते समय तो भगवान ने कृपा करके चरण रज छुआ ही लिया, आते समय भी कम से कम प्रभु के दर्शन हो जाएंगे। इसी बहाने भगवान तो वचन के पक्के हैं, हम भले भूल जाएंगे भगवान भूलेंगे नहीं। तो फिरती बार लौटते समय भी दर्शन हो जाएगा और वो प्रसाद मैं रख लूंगा प्रभु आपका। तो इसलिए भगवान की जो आदत है वो कृपा की आदत है। ये कृपा की आदत ही जो राम जी के जीवन में करुणा था, कृपा था, दया था, ये प्रत्येक मनुष्य को अपने जीवन में लाना चाहिए। क्षमा बड़न को चाहिए, छोटन को उत्पात, कारहीम प्रभु के घटे जो भृगुमारी लात। क्षमा हो, कृपा हो, बात एक ही है।
लाख कोई गलती करे अगर आप उसको क्षमा कर देते हैं तो धीरे धीरे वो सुधरने का प्रयास करता है। हाँ, अगर दंडनीय अपराध है तो वो भी कृपा ही है। अगर दंडनीय अपराध है तो दंड देना भी कृपा है, क्योंकि समुद्र भगवान की कृपा से जब रास्ता नहीं दे रहा था, भगवान ने उससे प्रार्थना किया तो उसके दंड का भगवान ने अपराध रूपी दंड जो उसने किया, तो भगवान ने कृपा रूपी उसको सजा जब देने के लिए तैयार हुए तो फिर तुरंत आ गया शरण में। इसलिए जो अपराधी हैं, जो क्षमा दान से नहीं सुधरने वाले हैं, क्योंकि हमारे शास्त्रों में नियम है साम दाम दंड भेद, सुधारने का चार तरीका, साम दाम दंड भेद। साम मतलब प्यार से, क्षमा से, कृपा से। दाम माने फिर थोड़ा प्रलोभन भी दे के रे बुआ सुधर जो, ले टाफी खा ले सुधर जो। और दंड फिर नहीं तो दो चटकना मार के, दो महीना जेल में भर के। ये जेल भी जो है ना, ये कृपा ही है। वहां पर संविधान कृपा आप पर करता है तो आपको जेल भेजता है कि रे ससुरा अब सुधर के आ जाओ। तो <clears throat> ये वहां दंड नहीं, यह भी एक कृपा रूपी दंड है। और भेद, फिर अगर जीव वहां से भी नहीं सुधरता है तो काला पानी भेज दो, यहाँ भेज दो, वहां, फिर भेद, फिर बध से अच्छा त्याग। ये चार विधियों से जीव को सुधारने का प्रयत्न किया जाता है बाहरी समाज में। और चार विधियों से भगवान भी रावण को सुधरने का मौका दे रहे थे। पहले प्यार से, नहीं माना तब फिर उसको दंड से समझाए, भेद में दुनिया से अलग कर दिए। तो <clears throat> इसलिए प्रभु की जो आदत है ये कृपा की है, और हर जीवों को सबसे पहले कृपा ही करना चाहिए। आजकल क्या है कि लोग अपने अंदर साम दाम दंड तीन हटाए, सीधे भेद, जाओ नहीं मानोगे तो छोड़ दिए, नहीं जाओ नहीं मानोगे तो तलाक दे देते हैं, यह कर देते हैं, वह कर के बाद मर्डर कर देते हैं, हमको ऐसे बोल दिया मार देंगे, हमारे मानहानि के खिलाफ हो गया गोली मार देंगे। नहीं, भगवान से सीखना है कि पहले समुद्र को भगवान ने किस तरह मनाया, नहीं माना तो फिर किस तरह माना। तो इसलिए भगवान की जो ये आदत है कृपा की, इसलिए उनकी अदालत भरी हुई है। जीव समझ रहा है कि भगवान कोई न कोई कृपा करेंगे। ढूंढ ढूंढ करके मानस में आप देखिए कि भगवान ढूंढ ढूंढ करके भक्तों के पास गए, भक्त नहीं ढूंढा। अब सोचिए, सबरी का पता पूछ के गए, सुग्रीव का पता सबरी ने बताया, भगवान पूछ पूछ के कृपा करते। आप भक्ति तो करो, भगवान आपको ढूंढ लेंगे। आपको भगवान को ढूंढने की जरूरत नहीं, न तीर्थ में जाने की जरूरत, न व्रत में जाने की जरूरत। आप जहां हो वहीं से बैठ के भगवान का भजन करो, ध्यान करो, भगवान ही आपको ढूंढ लेंगे। तीर्थ व्रत में तो इसलिए, जैसे अभी अयोध्या धाम मंदिर बन रहा है जहां प्रभु की जन्मस्थली है, वहां पर हम इसलिए जाएंगे, वहां पर जाएंगे तो भगवान के जन्मस्थली का दर्शन होगा, संत महात्मा मिलेंगे, ज्ञान मिलेगा, पुण्य पुरुषार्थ बढ़ेगा, बस इतना। लेकिन भगवान को अगर ढूंढना है तो आपका और हमारा क्या औकात है कि हम भगवान को ढूंढ पाएंगे। इसलिए आप भगवान को ढूंढने का प्रयत्न कदापि मत करिए। आप बस राम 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 राम, हनुमान जी के तरफ बैठ के वही पहाड़ पर जैसे हनुमान जी कर रहे थे, तो भगवान ढूंढत ढूंढत पहुंच गए। ढूंढते ढूंढते पहुंच गए सुग्रीव को। सुग्रीव अपने न जाके हनुमान जी को कहा करे जाओ जाओ देखो भाई कौन आया है, लगता है हमको मारने के लिए आया है क्या। भगवान ने यहाँ भी कृपा करके हनुमान जी को कहा, हनुमान जी तय मम प्रिय लक्ष्मण ते दूना। भगवान ने कृपा किया और कहा कि लक्ष्मण से आप दूने प्रिय हो। सुन कपि जिय मानहु जनियुना, हे कपि अपने हृदय में दुख मत मानो, कृपा ही तो थी भगवान की। प्रभु बानरों पर कृपा करते हैं। सुग्रीव बेचारा जीवन भर लाते खा रहा था भाई का इधर से उधर, लेकिन भजन करते रहा। तो भगवान उस पर भी कृपा किए, बोले सुग्रीव चिंता मत करो, तुम्हारो बीमारी वह है कि पत्नी भुला गई है, हमरो बीमारी वह है, इसलिए हम दोनों मित्र हो जाएंगे। देखते हो गांव में जेकर जेकर पत्नी मरी रहती है वो दोनों पट दे दोस्त हो जाएगा, कहेगा चल हमरो मरले है तोरो मरले है, या जकरा जकरा शुगर हुआ है वो दोस्त तुरंत बन जाएगा, कहेगा चल तोरो भैले हमरो भैले है। तो भगवान कहे भाई तोरो पत्नी का हरण कर लिया है तोर भाई बाली, और मेरा पत्नी का हरण कौन करके ले गया पता नहीं, वो भुलाइए गई है। तो सोचा कि भला बताइए, सुग्रीव सोचता है कि अपन पत्नी के तो खोजे लाई हमसे मदद लेने आए हैं, आई भला कह रहे हैं कि हमको क्या मदद ई करेंगे, ई कह रहे हैं कि मेरा पत्नी को खोजवाओ, और इधर बोल रहे हैं कि तुमको हम ठीक कर देंगे, तुम्हारा सब राज्य पाठ मिल जाएगा। तब भगवान के जब पराक्रम को देखा तो चरण में गिर पड़ा, बोले प्रभु आपने कृपा किया इस नादान तुच्छ जीव पर, नहीं तो आप, आप तो अंतर्यामी हो, आप सब, सब जानते हो, आपकी लीला है, अब आप मुझसे सेवा करवाना चाहते हो तो आप जो आदेश करें मैं करूंगा। आपका प्रभाव अपरंपार है। अमित, अमित बल देखा, देखी अमित बल बाढ़ी प्रीति, बाली बधबई न भई परतीति। तो भगवान ने कृपा किया सुग्रीव पर, और सुग्रीव पर तो कृपा किया ही किया, और बाली को मारा तो बाली पर भी कृपा कर दिया। इधर इस भाई पर भी कृपा, उधर उस भाई पर भी कृपा। भगवान ने किसी को नहीं मारा। बाली कहता है प्रभु आपने तो कृपा किया, हमें मारा थोड़ी। जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नाही। हे प्रभु आपने तो कृपा कर दी, कृपा करके आपने मुझे मरते समय अपने हाथों से मारा और एक गर्दन मेरे सिर के नीचे कर बैठे हैं और कह रहे हैं आप तो करुणामय हैं, आप कृपालु हैं, इसलिए ना कह रहे हैं अचल करहूं तन राखहूं प्राणा, बाली कहा सुन कृपा निधाना। यहाँ देखिए मानस में गोस्वामी जी कितना सुंदर कह रहे हैं, कृपा निधाना। भगवान कृपालु ही नहीं, कृपा के निधान है। कहीं कृपा सिंधु कहा, कहीं कृपा निधान कहा। इसीलिए सुग्रीव भी खुश, बाली भी खुश, जिसको बचाया वह भी खुश, जिसको मारा वह भी खुश। इसीलिए प्रभु श्री रामचंद्र जी मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए, कृपा के सिंधु कहलाए, और लाखों वर्ष पहले प्रभु हुए और आज तक अमर हैं। तो बाली भी खुश हो गया और राम राम कह के अंत में अपनी जीवन यात्रा का समापन किया। तो भगवान यहाँ भी कृपा करते हैं। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी है। मेरे ठाकुर जी, आपकी कृपा की आदत न होती, ये अदालत सुनी रह जाती। फिर भगवान आगे बढ़ते हैं, तमाम राक्षसों को मारते हुए, हैं, ताड़का पर कृपा करते हैं, सुबाहु पर कृपा करते हैं, मारीच को मारते हैं तो मारीच भी कहता है प्रभु आपने कृपा की, आपने मारा और मरते समय मैं राम राम जप रहा हूं। उसके बाद समुद्र बांधते हुए लंका में पहुंचे। लंका में इधर रावण भी कह रहा है प्रभु आपने कृपा किया, और विभीषण भी कह रहा है कि प्रभु आपने कृपा किया। जब रावण को बाण लगा तो राम राम जपते हुए शरीर को त्यागा, और विभीषण कह रहा भगवान ये सब आपकी कृपा से, मेरा कुछ नहीं है प्रभु। तेरा तुझको अर्पण, ये लंका आपकी है, आपने रावण को मारा, आपने विजय किया, ये आपकी है। बोले नहीं, ये तुम्हारी है, ये मेरी नहीं है लंकेश, तुम यहाँ के राजा हो। तो विभीषण पर भी भगवान ने कृपा कर दिया। ये जीव ही विभीषण है। मोह जब खत्म हो जाता है, रावण मर मारा जाता है, तो जीव की सहज स्थिति उस नारायण में हो जाती है, वह लंकेश हो जाता है। फिर इन विकारों का राजा हो गया, इन विकारों पर एक कमांड कर लिया। पहले मन यह काग था करता आत्मघात, पाछे मन हंसा भया मोती चुंग चुंग खात। तो <clears throat> भगवान की जो आदत है कृपा की, रावण भी खुश, जो मरा लंका छोड़ा वह भी खुश, जिसको लंका मिली वह भी खुश, जितने भी निश्चरों को भगवान ने मारा सब खुश। लक्ष्मण भी खुश, शत्रुघ्न भी खुश, भरत जी भी खुश, माताएं भी खुश, पूरा अवधवासी खुश। जब अयोध्या में भगवान आए तो देखे कि अब एक से मिल रहा हूं, एक से नहीं मिलूंगा, तो एक नाराज होगा, एक खुशी होगा। तो यहाँ भी प्रभु ने कृपा की। कृपा करके भगवान ने तुरंत अमित रूप प्रगटे ते ही काला, जथा जोग सब मिलही कृपाला। सब अवधवासी से भगवान मिल। उसके बाद माता सीता चली गई वन, तो वाल्मीकि भी खुश, माता सीता भी खुश, लव कुश भी खुश, गुरु पाके शिक्षा मिला। यहाँ पर भी भगवान ने कृपा किया, किस पर? वाल्मीकि जी पर। और किस पर? माता सीता पर। किस पर? अपने पुत्रों पर। पूरा अस्त्र वाल्मीकि जी जो जुटाए थे कृपा करके भगवान ने ले लिया। और अपने भाइयों पर भी भगवान ने कृपा किया, सबको बंधवा दिया, सबका अहंकार टूट गया। तो कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी।
जो दीनों के दिल में जगह तुम न पाते तो किस दिल में होती हिफाजत तुम्हारी। बिंदु जी कितना भावपूर्ण और हठपूर्ण बात करें भगवान, अगर आप दीनों के दिल में जगह तुम न पाते, जो गरीब है, गरीब मतलब धन से क्या नहीं, जो आपके भाव आपके लिए जो गरीब है, आपको पाने के लिए जो गरीब है। देखते हैं तमाम धनपति लोग हैं जो झाड़ू लेके मारते हैं, मंदिरों में पोछा मारते हैं, सफाई करते हैं, तो वो तो अमीर थे, वो तो गरीब केवल करता है। ऐसा कोई अमीर गरीब कोई पैसा से नहीं होता। कबीरा सब जग निर्धना धनवंता नहीं कोई, धनवंता सोई जानी हूँ जह राम नाम धन होए। इसलिए जिसके पास राम नाम रूपी धन नहीं है वो गरीब है। वो धन को जुटाने के लिए प्रभु आपको अपने दिल में हिफाजत कर रहा है। हिफाजत करने का मतलब विकारों को धीरे धीरे काटना और भगवान को धीरे धीरे अपने अंदर लाना। हिफाजत, भक्ति भी एक हिफाजत है। गीता में भगवान ने कहा जुआ है, इसको छिपा के करना होता है, हिफाजत से रखना होता है। तो कहते हैं कि अगर दीनों के दिल में जगह तुम न पाते, भगवान गरीब के दिल में अगर जगह नहीं पाते, तो फिर आपकी भक्ति की हिफाजत कौन करता। इसलिए कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे। हे भगवान, जो भी राम नाम जप रहे हैं, अभी थोड़ा बहुत गरीब हैं, उनके पास कम राम नाम रूपी धन है, उनकी दुनिया आपसे आबाद है, आप ही के कृपा से उनकी दुनिया चल रही है, थोड़ा बहुत वो जप ले रहे हैं। आप देखिए गरीबों की बस्ती में जाइए, अमीरों की बस्ती में तो वो लोग सोच रहे हैं आज अंडा बनाओ, मुर्गा बनाओ, क्या क्या बनाओ, यह करो वह करो। लेकिन गरीबों की बस्ती में जाइए तो वहां पर भी कुछ न कुछ खाने पीने वाले मिलते हैं, लेकिन भक्त का परसेंटेज ज्यादा रहता। अखंड अखंड साल भर में दो चार बार उधर हो जाएंगे, और अमीरों के टोला में तो अखंड तो नहीं होगा, लेकिन पार्टी डेली हो जाएगी।
तो इसलिए कहते हैं कि गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे। जो थोड़ा बहुत बाहरी धन से गरीब है वो भी भगवान का भजन करना चाहता है कि प्रभु कुछ बाहरी धन भी मिल जाए और आपका कृपा भी मिल जाए, क्योंकि आपकी दुनिया आबाद है। और जिसको मिल गया वो कहता है अब हमको भगवान से क्या मतलब, जब तक नहीं मिला था तो यह मंदिर, वह बाबा, वहाँ मनौती, वहाँ आप ही सब कुछ हो प्रभु। अब मिल गया, भगवान ने दे दिया, कुछ आटे बांटे लगा, तो अब भगवान हमको दे ये दिए, तब क्या होगा। जैसे नेताजी लोग जब विधायक मंत्री नहीं बने रहते हैं, चुनाव रहता है, यह बाबा के पास, वह मंदिर में, वहां जाके माथा टेको, यह करो वह करो। और जब जीत गए तो बोले अब क्या मतलब, अब बाबा से क्या मतलब, अब भगवान से क्या मतलब, अब फिर जब चुनाव आएगा तब जाएंगे, बिलरिया दंडवत करेंगे, अभी तो चार बरस हैं। तो इसलिए गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। भगवान अगर भक्त न होते, भक्त गरीब होता है तभी तो भक्ति कर रहा है। अगर वो राम नाम रूपी धन अपरंपार हो तो भक्ति क्यों करेगा? तब तो भगवान और उसमें कोई अंतर ही नहीं, वो तो उन्हीं के स्थिति का हो गया। इसलिए भक्तों की दुनिया आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। अगर आप भगवान बने हो प्रभु, बादशाह बने हो, तो ये भक्त के चलते। अगर भक्त न होते तो भगवान नहीं होते, अगर चोर न होते तो पुलिस न होते। तो इसलिए भक्तों से, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। इसलिए हे भगवान, क्यों? क्योंकि आपके अंदर जो गुण है, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी। सारे भक्त इसीलिए आपके चरणों में नतमस्तक हैं। इसलिए प्रभु श्री राम के आदर्शों पर सब चलना चाहते हैं। इसलिए भगवान राम से सब प्रेम करते हैं, क्योंकि शत्रु भी उतना ही खुश रहता था जितना मित्र खुश रहता था। ऐसा प्रभु श्री राम जी के कृपा का चरित्र था। आगे कहते हैं, न मुलजिम ही होते न तुम होते हाकिम, न घर घर में होती पूजा तुम्हारी। हे भगवान, अगर आपके अंदर एक कृपा का गुण नहीं होता ना, आप कृपालु और दयालु नहीं होते ना, तो फिर न मुलजिम ही होते न तुम होते हाकिम, न कोई मुलजिम बन के आपके पास जाता न आप हाकिम होते। मुलजिम माने रोगी, हाकिम माने वैद्य, दवा देने वाला। तो रोगी है तभी तो डॉक्टर की कीमत है, रोगी नहीं रहेगा तो डॉक्टर सुइया लेके बैठा रहेगा, कौन जाएगा उसके पास, कौन उसको डॉक्टर साहब बोलेगा। रोगी है तो डॉक्टर की कीमत, शिष्य है तो गुरु की कीमत, भक्त है तो भगवान की कीमत, रात है तो दिन की कीमत, अंधेरा है तो प्रकाश की कीमत, चोर है तो न्यायाधीश की कीमत। तो न मुलजिम ही होते न तुम होते हाकिम, न घर घर में होती इबादत तुम्हारी। अगर आपके अंदर प्रभु कृपा का गुण नहीं होता तो घर घर में आपकी पूजा नहीं होती। घर घर में आपको राम राम, पूरे गांव में अखंड कीर्तन, हरे रामा हरे कृष्णा ये नहीं सुनने को मिलता। इसलिए बिंदु जी कहते हैं कि आप को ये सब इसीलिए मिल रहा है भगवान, ये आपकी भक्ति इबादत घर घर में पूजा इसलिए हो रही है कि आपके अंदर एक गुण है कृपा। इसलिए सज्जनों, हम सबको कृपालु बनना है, कृपा करना है। हर क्षेत्र में आप दयालु रहिए, करुणा रहे, जीवों के प्रति भी करुणा होनी चाहिए। आप किसी जीव की हत्या करते हैं, किसी जीव को कष्ट देते हैं, वो उसके अंदर से एक आह निकलता है, उसको आपको भोगना पड़ता है। आपका थोड़ा सा छिला गया, थोड़ा लगता है बाप रे बड़ा दर्द हो रहा है, उसको आप काट देते हैं, दर्द होता है। वो बोल नहीं पा रहा है या बोल रहा है तो आप उसकी भाषा नहीं समझ पा रहे हो। इसलिए कृपालु दयालु आप बनोगे तो आपका उद्धार होगा। करुणा, भगवान का करुणा सबसे बड़ा गुण था। इसलिए प्रभु श्री राम जब जंगल में भी जाते थे तो मृगे भी उनके पीछे पीछे आ जाते थे। कुछ बेवकूफ कहते हैं कि मृगा मार के भगवान खाते थे, ऐसा कुछ नहीं। मृगे भगवान अगर मृगा को मारते तो मृगा देख के दूर भाग जाते, लेकिन जंगल में प्रभु हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी, पक्षियों से जाके पूछते थे, मृगों से जाके पूछते थे, और वो लोग इशारा करते थे, रोते थे, इधर इधर, जिधर इशारा करें उधर भगवान जाते थे। तो आखिरी की पंक्ति बहुत सुंदर बिंदु जी ने लिखा, इसमें अपना नाम भी उन्होंने दर्शा दिया और बिंदु मतलब आंसू भी होता है। कहते हैं प्रभु जो ये आंखों में आंसू है ना, ये अब आपको सौंप रहा हूं, ये भावना का भजन है। तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु हैं यह। हे भगवान, आपके ही प्रेम में ये आंखों में आंसू बह रहे हैं, आपकी कृपा करुणा को सोच सोच करके ये नयनों में बिंदु, आंसू के बिंदु आ रहे हैं। अब ये अमानत है प्रभु, और ये अमानत किसी और की नहीं है, आपके लिए ही यह रो रहे हैं। तमाम भक्त देखिए सुतीक्ष्ण जी का कितना अच्छा चरित्र है, भगवान के लिए कितना बेचैन थे, रो रहे थे, भगवान गए दर्शन दिया। माता सबरी का देखिए कितना सुंदर चरित्र है, प्रभु के लिए प्रतिदिन फूल बिछाती थी मैया, भगवान आएंगे। तमाम ऐसे ऋषि मुनि थे जो भगवान का रास्ता निहार रहे थे, भगवान पहुंचते थे और शरीर छोड़ देते थे। तो इसलिए हे प्रभु, ये जो आंसू हैं बस आपकी ही प्रेम भावना में है। तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु हैं यह। और ये जो अमानत है ना, यही भक्त की सबसे बड़ी अमानत है। ये आंखों से आंसू, पूज्य गुरुदेव भगवान कहते हैं प्रेमी का पहचान है कि गद गद गिरा नयन बह नीरा। भजन करते समय आंखों से आंसू गिरने लगे, तब समझो कि तुम्हारा भजन जागृत हो गया। कबीर साहब ने कहा, बिन रोए न पैबू सजन सखिया। बिना रोए हुए, भक्ति किए हुए, आंखों आंसू बहाए हुए, भगवान के लिए प्रेम तड़प पैदा किए हुए उनकी कृपा का कोई अधिकारी नहीं हो सकता। जो भी पूरे रामचरितमानस में, पूरे रामायण में या भक्त मंडली में जो भी पात्र है कृपा का, भगवान का कृपा का पात्र बना है, वो उनके लिए इस दृग बिंदु को गिराया है, तभी भगवान वहां गए हैं। तो इसलिए आप कुछ मत करो, भगवान के लिए सुबह शाम रोने लगो, नाम जपने लगो, उनके प्रति करुणा, उनके प्रति श्रद्धा भाव अपना अर्पित करने लगो। रोज दो बूंद आंसू रो करके उनके चरणों में चढ़ा दो। माता मीरा रोते रोते कन्हैया के चरणों में सो जाती थी, जैसे बालक माता के गोद में, पिता के गोद में रोते रोते सो जाता है तो माता पिता कितना प्यार से उसको चादर ढका के सुला देते हैं। तो उसी तरह से भगवान ये अमानत है मेरी, बस जो ये दो बूंद आंसू है, और भगवान को सब बर्दाश्त हो जाता है सज्जनों, लेकिन अगर नहीं बर्दाश्त होता है तो अपने भक्त के आंखों में आंसू। भगवान सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, दुर्वासा को कहा कि अरे तुम मेरे भक्त के आंख में आंसू लाएगा। एकादशी व्रत की कथा है, सत्संग लंबा हो जाएगा। भगवान ने तुरंत छोड़ दिया। दुर्वासा के पीछे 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 अपने भक्त राजा की उन्होंने रक्षा कर ली। तो भगवान सब बर्दाश्त कर सकते हैं, भगत के आंखों में आंसू नहीं। जहां श्रद्धा से रोया, दिल से रोया, तड़प पैदा हुई, अनुराग पैदा हुआ, भगवान कहीं जहाज पकड़ के नहीं आना है, हृदय में ही है, जागृत हो जाते हैं। इसलिए तुम्हारी ही उल्फत के दृग बिंदु हैं यह, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी। हे भगवान, ये अमानत आपकी है, आपके लिए रोए हैं, मैं इसको सौंपता हूँ। तो कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। इसलिए आपकी जो कृपा की आदत है प्रभु, इसीलिए आपकी अदालत भरी हुई है। और इस जीव पर भी, इस अधम पर भी आप कृपा करो, क्योंकि अगर आप कृपा नहीं करोगे तो बेड़ा पार नहीं होगा, अपने भक्ति के बदौलत नहीं हो सकता है, न कुछ हो सकता है। सुतीक्ष्ण जी कहते हैं, न जप है, न तप है, न संयम है, न जोग है, न ज्ञान है, बस है तो प्रभु आपके कृपा का ही भरोसा। इसलिए जहाँ इतनी सरलता आ जाती है भक्त में, तहाँ भगवान उद्धार कर देते हैं। इसलिए प्रभु श्री रामचंद्र जी मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए तो उनका एक स्वभाव, शत्रु मित्र, गरीब अमीर, ऊंच नीच, साधु संत गृहस्थ, सब पर समान रूप से कृपा करते थे। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय।